और इधर रूस में तबाही का सबसे विद्वनसक चैप्टर कभी भी शुरू हो सकता क्योंकि यूक्रेन में अमेरिका के फाइटर जेट F-16 की पहले खेप पहुँच चुकी है नीदर लैंड्स ने छे F-16 भेजे हैं इसके बाद डेनमार्क एक और बैज भेजने वाला है अब रूस तम तमा चुका है जिसने यूक्रेनी एयर बेस पर हमले शुरू कर दिये हैं जिससे यूक्रेन पहुँच ए F-16 उडान भरने से पहले ही खाग हो जा अभी तक बैक फुट पर चल रहा यूक्रेन अब रूस में फैनक तबाही मचा सकता है क्यूंकि यूक्रेन F-16 से रूस में घुसकर हमला कर सकता है इसका सीधा मतलब ये है कि यूक्रेन को F-16 मिल चुके है रूस ने दावा किया है और एक तस्वीर भी जारी की जिसमें F-16 प्लेन देख रहा है ये वही तस्वीर इसके लाबा एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें ओडेसा के ऊपर F-16 उडान भरता देखा है दावा ये भी किया गया है कि यूक्रेन को 6 F-16 का पहला बैज नीदर लेंज ने दिया है जबकि अगली खेट टेनमार्क से आने वाली है जबकि इससे पहले F-16 की ट्रेडिंग यूक्रेनी पाइलिट को कई देश दे चुके है जसमें पॉलिड और डेनमार्क भी शामिल है जबकि फाइनल लेवल की कॉमबेट ट्रेडिंग अमेरिका ने दी अब रूस का गुस्सा साथवे आस्मान पर जा पहुँचा है जबकि नाटो देश काफी खुश है लिथवानिया की विदेश मंतरी ग्रेबेलियस लेंड्स बर्गिस ने कहा है यूक्रेन को छे ऐरक्राफ्ट मिले हैं और साल के आखिर तक इनकी संख्या भीस पहुच जाएगी पहले नीदरलेंड्स और फिर देंड्मार्क इन्हें पहुचाएगा अब युद्ध में नामुम्किन परस्तितियों पर भी विजय पाई जा सकती है रूस के लिए ये परिशान करने वाली खबर है हलाकि रूस कहे चुका है कि वो F-16 को मार गिराएगा जैसे युक्रेन के ड्रोन का खात्मा कर रहा है हलाकि अभी युक्रेन F-16 की तैनाती फ्रंट लाइन पर नहीं करेगा हो सकता है युक्रेन पहले रूसी टार्गेट फिक्स करे उसके बाद भीशन हमले शुरू करें इस बीच रूस ते नॉन स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर ड्रिल का तीसरा चारण शुरू कर दिया है यानि रूस ड्रिल के जरिये धंकाना जाता है जिबकि अरब से रूस के लिए बुरी खबर आई ढाद सिर्या में रूसी एार बेस क्वेरिस पर बड़ा हमला हुआ यह उसी की तस्वीर है बताया जा रहा है इस हमले के पीछे यूक्रेन जबकि इससे पहले यूक्रेन वाली में भी रूस समर्थेट ग्रुप पर भी हमला करा चुका है यानि अब यूक्रेन रूस युद्ध का दाइरा यॉर्प से बाहर अफ्रीका और मेडल इस तक जा पहुचा है जो एक बड़े विनाश का संकेत वी आरो रेपोर्ट टीवी नाइन भारत वाक्ष